बिस्मि अर्लाहरोमान इर्रहीम आज की वीड आपक ए हाव टू टेकेंग है विंका क्टिंग विंका प्लींट है यह हम इसे वह क्टिंग स्कुआ कर ने जा रहे हैं प्लान जो है वह बहुत सब्रतत कर रहा है क्टिंग लगाने का टाइम है तो हम अभी इसका जो है वो cutting लेने का तरीका भी देखेंगे और हम जो है इन cuttings को लगाएंगे भी सही cuttings लेने के लिए जो है वो आपने cutter लेना है cutter अच्छा होना चाहिए और synthesize किया होना चाहिए hydrogen peroxide के साथ आप इसे साफ कर सकते हैं cuttings जब भी हम लेते हैं तो हमेशा जो है वो यंगर शूट्स होती है उनको हम ऐजे cutting लेते हैं तो यंगर शूट्स यह जो नई shoots grow कर रही है नई stems grow कर रही है इनको जो है वो हम ऐजे cutting लेंगे और यह देखें जो है वो कम इसकाम जो है वो 6 इंच से ज्यादा की होनी चाहिए अब यह देखें कटिंग है यह नोड एरिया है कि इसके नीचे से जो है हम इसे कट करेंगे को कि सो अभी हम इसकी करें लेते हैं इस तरह से कि एक कटिंग हम कि यह लेंगे और यह कटिंग जो है इसको हम लेंगे और एक कटिंग यह हम इस जगाल से लेंगे हैं हुआ कहिंग है कि कटिंग शम्ने ले ली है यह रेखें और सोयल भी पॉट में अधार रहे हैं मुअल और में न Frans family को बालो ने में फिर्ग अधाता हैं enrichment फॉल्स कि हम उतार देगे शबी एक कि सोगहिए रहे हैं सेज हम इंतार देंगे इसको Brave नौद है सारे लीव्स उतार दें और स्लार जो हैं उनको भी आपने उतार देना है लगाटा हो ऑरने में बस आखरी है लीव्स रेहने देना है ताके जो है वो रूटिंस में घुर्ज को हिल्प आउट कर सके झारप को भी उतार दें ॉ यह बिर्ड लगेवे हैं इनको भी उतार दें कियोंकि यह भी जो है वह काफी नर्जी लेते हैं और रूटिंग के लिए जए वो Elle bayी अगर यह नर्जी लेते रहें तो कटिंग जो है इसकी स्टार्ट नहीं हो सकेगी यह देखें कटिंग में हमारे पास रेटी हो है इसी तरह से हम सब कटिंग्स को रेडी कर लेंगे और फिर उसके बाद लगाएंगे कटिंग्स के लीव उतार के मैंने इनको रेडी कर लिया है अभी वन बैवन जो है इनको लगाएंगे कम असकम दो नोड्स जो है वो सॉयल के अंदर होने चाहिए ताकि अगर एक नोड्स से रूटिंग ना भी स्टार्ट हो तो दूसरे नोड्स से रूटिंग स्टार्ट हो जाए प्लांट की इस तरह साइट से दबा देंगे पहली दफ़ा मैं इसे अची तरह से पानी देंगे और उसके बाद जो है फिर जब सॉयल बिल्कुल ड्राय होगी तब पानी देंगे इसे अभी इनिशिली जो है वो वैसे तो ये दूप का प्लांट है विंका प्रिविंकल सदा बाहर कुछ भी आप इसे कह सकते हैं लेकिन अभी जब तक कटिंग जो हैं वो अपनी रूटिंग स्टार्ट नहीं करेंगी हम इसे दूप में शिप्ट नहीं करेंगे रूटिंग स्टार्ट होने का पता हमें इस तरह से लगेगा कि अभी हमने लीव्स बिल्कुल उतार दिये हैं तो जब लीव्स ग्रो होना शुरू हो जाएंगे इन कटिंग्स के उपर और प्लांट जो है वो फ्रेश रहेगा तो इट मींज के प्लांट ने अपनी रूटिंग स्टार्ट कर ली हुई है पहली दफ़ा में आपने इनको अच्छे ही तरह से पानी दे देना है उसके बाद आपने पानी नहीं देना और इसे शेर्ड एरिया में आपने प्लेस करना है यह इन्फरमेशन थी जो इस वीडियो में मैंने आपसे शेर करनी थी नेक्स वीडियो में किसी नए इन्फरमेशन के साथ आपसे मुलाकात होगी तब तक के लिए गुड़ बाई